क्या ढूंढते हैं इंटरनेशनल क्लाइंट्स एशियन freelancer को ढूंढते हुए, जानेंगे इस वीडियो में। Hi guys, welcome to my channel Manish DNA. I am assuming अब तक आप मेरे कंटेंट को अगर फॉलो कर रहे हैं तो आपको Upwork पे फ्रीलांसिंग करनी आ गई होगी, एनालिटिक्स स्टार्ट कर दिया होगा, लिंक्डइन पर पर्सनल ब्रांडिंग स्टार्ट कर दी होगी, या फिर ऑनलाइन बिजनेस तो आपने स्टार्ट कर ही दिया होगा अपने जॉब के साथ साथ। अगर अभी तक आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आज की वीडियो और ऐसी बहुत सारी वीडियोस में मैं बताता हूँ कैसे आप फ्रीलांसिंग या फिर ऑनलाइन में पैसा कमा सकते हैं without quitting your day job. आज की वीडियो स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए बहुत स्पेशल होने वाली है जिन लोगों को ये लगता है कि, कि हम एशियन हैं बट हम इंटरनेशनल क्लाइंट्स तक कैसे टारगेट कर सके, या फिर मैं बोलूँ कि इंटरनेशनल लोग एशियंस में क्या देखते हैं ताकि आप लोगों को यूएसडी, जीबीपी जो बड़ी-बड़ी करेंसीज होती हैं उसमें पैसा आए और आप अपने घर में बैठ के आराम से पैसा कमा सके। क्योंकि एग्जैक्टली सेम मॉडल मैंने अपने लिए भी यूज़ किया था कि मेरे को लगा था कि कैसे मैं सिर्फ चार या पाँच घंटे काम करके उतना पैसा कमा सकता हूँ कि जिसमें मेरे को दस या बारह घंटे काम करने में भी उतना पैसा ना मिले। तो उसका एक सबसे ईजी आंसर था कि मैं यूएसडी में पैसा कमाऊं और आईएनआर में खर्चूं। तो आज की वीडियो उन्हीं लोगों के लिए सबसे ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, तो मेक श्योर इस वीडियो को कंप्लीट दे लीजिए क्योंकि उसके बाद शायद आपकी लाइफ बदल जाए। फर्स्ट, जब भी इंटरनेशनल क्लाइंट एशियन क्लाइंट की तरफ जाता है तो उसका सबसे बड़ा मोटिव यही होता है कि उसका जो प्राइस रेंज होता है, जो बजट होता है, उसको उसको कट करना होता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर उसके माइंड में ये चीज़ है कि पर्टिकुलर स्किल के वो नाइन्टी डॉलर्स दे सकता है, हंड्रेड डॉलर दे सकता है इंटरनेशनल पे, तो वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम इंडियन को या किसी एशियन को दे सकता है फोर्टी या फिफ्टी डॉलर्स। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि जो भी आपकी स्किल सेट है वो स्किल सेट का क्या मैच है Upwork प्लेटफॉर्म पे, Fiverr प्लेटफॉर्म पे। तो जब भी आप कभी भी अपनी कोई प्राइसिंग रखिए पर आवर, तो मेक श्योर उस पर्टिकुलर स्किल की रिसर्च जरूर कर ले। रिसर्च करना नहीं पता तो मैंने इसके ऊपर बहुत स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल्स बना रखे हैं कि आप Upwork पे फ्रीलांसिंग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी प्राइसिंग स्ट्रैटेजी कैसे रखते हैं। एंड अगर आपको Upwork के बारे में स्पेसिफिकली और ज़्यादा जानना है तो मेक श्योर कमेंट सेक्शन जाके मेरे को जरूर बताइए that you want to learn Upwork. मैं बहुत जल्दी Upwork का बहुत डिटेल्ड कोर्स लाने वाला हूं अपनी ऑडियंस के लिए इंग्लिश लैंग्वेज में, ताकि आप लोग भी मेरी तरह यूएसडी में कमाएं और आईएनआर में उड़ाएं। सेकंड, जब आपने ये सोच लिया है कि अब मेरे को Upwork पे फ्रीलांसिंग करनी है और इंटरनेशनल क्लाइंट्स के साथ ज़्यादा काम करना है, अब ऑफकोर्स सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में आता है कि मनीष हमारा तो Upwork पे पोर्टफोलियो ही अच्छा नहीं है, हमने तो कभी फ्रीलांसिंग करी नहीं, तो हम कैसे कर सकते हैं? आज की डेट में सेल्स करना, क्योंकि आपको अपने आप को ही बेचना है तभी आप अपने क्लाइंट तक अपने पहुंच पाओगे। उसका मतलब यह है कि आपको सामने वाले पे अपना ट्रस्ट, ऑथेंटिसिटी, क्रेडिबिलिटी दिखानी है। अब वो क्रेडिबिलिटी आप कैसे भी दिखा सकते हैं, चाहे Upwork पर प्लेटफॉर्म पर बनाकर अपनी रेपुटेशन या फिर लिंक्डइन पे या ट्विटर पे। जैसे मैंने क्या किया था, अपने आप को जब मैंने Upwork पे रजिस्टर किया, ऑफकोर्स उससे पहले मेरे पास कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, बट फ्रीलांसिंग का जीरो एक्सपीरियंस था। ऑफकोर्स मेरे को बहुत टाइम लग गया था Upwork पे क्लाइंट लेने पे, लेकिन जिस दिन मेरे को क्लाइंट्स मिलने स्टार्ट हो गए थे Upwork पे, तो मेरे लिए ईजी हो गया था Upwork पे पोर्टफोलियो बनाना। बट मेरे को ये श्योरिटी थी कि जब भी मैं किसी भी क्लाइंट को अप्रोच करूंगा, रीच आउट करने का ट्राई करूंगा Upwork पे, तो श्योर शॉट या तो वो मेरी Upwork की प्रोफाइल देखेगा या फिर मेरी लिंक्डइन और ट्विटर की प्रोफाइल तो ज़रूर देखेगा, क्योंकि उस टाइम तो वैसे भी 2020 का टाइम था एंड आपको पता है 2020 के टाइम में क्या ही टाइम चल रहा था। तो ऑफकोर्स मैंने ये ट्राई किया था कि मेरी साथ साथ ऑनलाइन प्रेजेंस ज़रूर रहे, क्योंकि क्लाइंट सबसे पहले अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है एंड आप फ्रीलांसिंग ट्राई करना चाहते हैं तो वो आपका पोर्टफोलियो देखेगा, या फिर आपने पोर्टफोलियो में कौन सी कंपनी में जॉब कर रखी है, कैसी पढ़ाई कर रखी है, तो ये तो सबसे पहले वो चेक करेगा। तो इसके लिए डिजिटल पोर्टफोलियो कह लीजिए या लिंक्डइन ऑप्टिमाइजेशन कह लीजिए, वो करना बहुत ज़रूरी है। एंड अगर आपको ये नहीं पता है कि लिंक्डइन की ऑप्टिमाइजेशन कैसे करी जाती है, डिजिटल पोर्टफोलियो कैसा होता है, अटेंशन कैसे ली जाती है लिंक्डइन पे, तो मेक श्योर मेरे बाकी सारे वीडियोस में ज़रूर जाके चेक करें, जो कि आपको आई बटन में मिल जाएगा। अदरवाइज मेरे नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे लिंक्स होंगे जिसमें लिंक्डइन के लिए लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया, क्योंकि मैं लिंक्डइन का क्रिएटर एक्सेलरेटर प्रोग्राम का मेंबर भी हूँ, जिसमें लिंक्डइन कम्युनिटी ने 200 इंडियन कंटेंट क्रिएटर्स को चुना था कंटेंट प्रोड्यूस करने के लिए। एंड मैंने अपनी ऑडियंस के लिए इंग्लिश में और बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये समझाया है कि वो लिंक्डइन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, अपना एक ब्रांड बना सकते हैं लिंक्डइन पे, ताकि वो इंटरनेशनल क्लाइंट्स को तो रीच आउट कर सके। थर्ड, कम्युनिकेशन स्किल। हमें ये लगता है कि कम्युनिकेशन स्किल का मतलब है कि आपको सुपर फ्लुएंट होना है इंग्लिश में। I agree, English जरूर आनी चाहिए अगर आपको इंटरनेशनल क्लाइंट तक जाना है, बट मेक श्योर आप जो इंग्लिश बोल रहे हैं बस आप वो सामने तक कम्युनिकेट कर सके एंड आपकी ग्रामेटिकल ज़रा एरर्स ना हो। ऑफकोर्स इसके बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत सारे कोर्सेज होते हैं जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अदरवाइज सबसे ईजी प्लेटफॉर्म है वो है अपनी ही खुद की वीडियोस बनाना, खुद की वीडियोस को अपलोड करना और लोगों से फीडबैक लेना। आप अपने फ्रेंड्स से फीडबैक ले सकते हैं, अपने पेरेंट्स से फीडबैक ले सकते हैं। अदरवाइज आजकल तो बहुत सारे ऑनलाइन ट्यूशन्स हो चुकी हैं जिसमें आप इंग्लिश सीख सकते हैं बाहर के प्रोफेसर्स के साथ। मैं ये कभी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप किसी लोकल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जाए वहां जाके इंग्लिश सीखें। उससे बेटर ये होगा आप खुद सेल्फ लर्निंग करें। YouTube पे बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो बहुत अच्छी इंग्लिश सिखा रहे हैं। सो मेक श्योर अगर आप इंटरनेशनल को टारगेट कर रहे हैं तो आपकी इंग्लिश इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आप सामने वाले के साथ कम्युनिकेट कर सकें। कोई नीड नहीं है आपको ऐसी फ्लुएंसी रखनी है या एक्सेंट में बात करनी है, अमेरिकन एक्सेंट में या ब्रिटिश एक्सेंट में, बट इतनी इंग्लिश हो कि सामने वालों को आपकी बात समझ आ सके। क्योंकि ऐसी बहुत सारी प्रोफाइल्स होती हैं जिसमें फ्लुएंट इंग्लिश की नीड नहीं होती। जैसे डेवलपमेंट की एक प्रोफाइल होती है, या फिर बोलूँ वर्चुअल असिस्टेंट की होती है। उसमें आपको सिर्फ उनकी टीम के साथ कोऑर्डिनेट करना है, आपको क्लाइंट फेसिंग रोल में नहीं जाना। ऑफकोर्स अगर क्लाइंट फेसिंग रोल होगा तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी इंग्लिश उनके से मैच हो रही है नहीं हो रही। But the good part is, अगर आप इंटरनेशनल क्लाइंट तक रीच आउट कर रहे हैं तो सिर्फ इंग्लिश कम्युनिटी तो ना जाए। ऐसे बहुत सारी कंपनीज हैं, जैसे जर्मन कंपनीज होती है, स्पेनिश कंपनीज होती है, बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज की कंपनीज होती है, तो वहाँ पे इंग्लिश को सेकंड लैंग्वेज ही मानते हैं। हो सकता है कि आपका किसी और लैंग्वेज में होल्ड हो तो ऑफकोर्स आप उस कंट्री की कंपनीज में अप्लाई कर सकते हैं। फोर्थ, टेक्नोलॉजी। अगर आपको इंटरनेशनल क्लाइंट तक जाना है तो you have to marry technology. आपको टेक्नोलॉजी के साथ शादी करनी पड़ेगी। जैसे आप स्पाउस के साथ हर टाइम रहते हैं, टेक्नोलॉजी के साथ भी आपको हर टाइम रहना पड़ेगा, क्योंकि इंटरनेशनल क्लाइंट जो होते हैं उन लोगों को ऐसे लोग पसंद नहीं आते जो मैनुअल वर्क में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। दे वांट कि ऐसा कोई आदमी है, क्योंकि अगर हम उसको तीस डॉलर या चालीस डॉलर दे रहे हैं एक हाई डिमांड स्किल के लिए, तो ऑफकोर्स वो हमारी लाइफ को ईजी करे। वो ईजी तभी हो सकती है जब आप टेक्नोलॉजी की हेल्प लेंगे, प्रोसेसेस को ऑटोमेट करेंगे। तो सबसे आसान जो टेक्नोलॉजी होती है वो होती है गूगल का पूरा स्वीट। उसके बाद बहुत इजीली आपको इंटरनेशनल क्लाइंट्स मिल सकते हैं, जैसे गूगल शीट्स होता है, गूगल स्लाइड्स होता है, गूगल ड्राइव होता है, गूगल का अपना डॉक्यूमेंट होता है, गूगल एनालिटिक्स होता है, गूगल एड्स होता है। अगर आपको सारे गूगल के प्रोडक्ट्स के बारे में जानना है तो उसके लिए मैंने एक detail step by step tutorial भी बना रखा है, तो मेक श्योर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक को जाके जरूर क्लिक कीजिए एंड देखिए ऐसा कौन सा गूगल का प्लेटफॉर्म है जिसका यूज करके आप अपने लाइफ आसान कर सकते हैं and of course international client तक पहुंच सकते हैं। अभी तक अगर आप मेरे वीडियो तक बने हैं तो प्लीज मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। इन वीडियोस को बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स और बहुत ज़्यादा हार्डवर्क लगता है एंड मैं मेक श्योर यही करता हूँ कि अपनी ऑडियंस तक जितनी ऑथेंटिकली मैं अपने कंटेंट को प्रोड्यूस कर सकूँ और उसी के बाद वो उतने ही अच्छे रिजल्ट्स ले सकें। तो प्लीज़ मेक श्योर चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को औरों तक भी शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग चाहते हैं कि वो इंटरनेशनल क्लाइंट तक रीच आउट करें, यूएसडी, जीबीपी, बड़ी बड़ी करेंसीज में पैसा कमाएं, इंडिया में रह के या ऐसी कंट्रीज में रह के जहां पे यूएसडी और जीबीपी बड़ी करेंसी मानी जाती है, सो दैट आप सिर्फ चार या पांच घंटे काम करके उतना पैसा अर्न कर सकते हैं जो कि दस या बारह घंटे यहाँ पे इंडिया में या किसी और कंट्री में रह के कमा नहीं सकते। आई होप आपको ये वीडियो बहुत इंसाइटफुल लगी होगी, कंटेंट बहुत स्पेशल लगा होगा। सो मेक श्योर मेरे चैनल पे और भी वीडियोस है जिसमें स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल्स में मैंने फ्रीलांसिंग के ऊपर, लिंक्डइन के ऊपर, एनालिटिक्स के ऊपर और ऑनलाइन बिजनेस के ऊपर बहुत सारे ट्यूटोरियल बना रखे हैं, उसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। Thank you guys for watching my complete video. This is Manish Kumar signing off.